परम सथकार्योग सासंग जी रस्ना पवितर करिये टे आखिये टान सिरी साथगुरू जगजीत सेंग जी टान सिरी साथगुरू उदे सेंग जी सासंग जी साखिदा सिर लेख है इच्छा पूरक लेखक ने विबिरंजीत कौर जी जिन मस्तक तूरहार लिख्या तीना साथगुर मिल्या राम राजे पूरा साथगुरू ओना महान पागावालयानू मिल्दा है जिन आरे मस्तक वीच तूरों ही लिख्या हुन्दा है दे तारी साद्गुर्जी नो जड़े लोक नहीं मिल दे ओनारा जीवन वियार्थ है साद्गुर्जी दे दर्शन करनाल अनेका ही दुख दूर हुन देहन माई मेरे मन की प्यास इक खीन रहना सकूब इन प्रीतम दर्शन देखन को तारी मन्यास मेरा जनम भी एक अजे ही खुले परिवार वीच होया जो एक कटड अकाली अखवांदा है बचपन तो मेरा मान कला रहके ही खुश सी बच्या वीच खेड़ना खेड़न दा मेननू खास शौक नहीं सी पर जो में वड़ी हुन दी गई मेरा मान बानी पड़न वीच लाग्या गुरुवान या साखिया पड़ दी मान वीच कई वार सोच दी कि इस स्रिष्टी रचन हार दे दर्शन हो सक दे हन उस प्रभुनों वेखर लई मान लोच दाई रहन दा ते आख दी कि ओ किन्ने महान पागा वाले सन जिन्ना दे वक्त गुरुवाने अवतार तार्या अकाल पुरक दे दे दर्शन कारके निहाल हुन दे सन कि नचंगा हुन दा मैं भी उस वक्त पैदा होई हुन दी ते गुरुवाने दर्शन कर दी पर की आजवी स्रिष्टी ते किसे था ते अकाल पुरक ने अवतार तार्या है जे तार्या है तक इत थे कि मेरे पागावी च्वी उस दे दर्शन करने लिखे हुए हन ए सोच के कई वार मेरा मान बड़ा उदास हो जान्दा है मैंनू कोई अजीहा रस्ता नहीं सी लबडा जड़ा मेरे साधगुर जीरे दर्शन करवान्दा सन 1903 दी गाल है मैं दस्वी वीच पढ़दी उन्दिसा साधगा रोजाना अजीत अखबार होन्दा सी एक दिन उस वीच शी साधगुर आमसेंग जीरे जीवन बारे लेक लिख्या होया सी जिस दे वीच बीना डास तो व्या कुडिया नहीं मेचनिया वट्टा नहीं करना विद्व व्या दिखुल मिलनी मुकलावे दी पाबंदी एक लेक मेरे मानते अमिट असर कार गया किनना उच्चा ते सुच्चा पंथ है कुडिया मावापते बोज नहीं बन दिया काश में वी नामता रिपंथ वीच जनम लेंदी अटे अपनी मापया ते बोज ना बान दी मान वीच बहुत रंगा उठ दिया कि मैं कदों अकाल पुरक्ते दर्शन करागी पर मेरे मावापता अनामता रिपंथ नू चंगा नहीं समझ दे अंतर्यामी साद्गुर्जी सब नियां इच्छावां पूरियां कर दे हन मेरी पुकार सुने अटे मेरा व्या अजी हे गुरु सिखनाल होया जेड़े उस वक्त नामता रिपंथ दा बानाता नहीं सिपाउंदे पर उनाना मन साद्गुर्जी दे रांग वीच रंग्या होया सी तान मेरे साद्गुर्जी हन जो टुटियानों गंडदे हन विच्छडया रूहनों मिलाप कर दे हन जद उन्निस सुस्ताट वीच मेरे अनन्द का रस्द समा आया ता मेरे पिताजी ने अकाली रसमनाल लामा पड़ांदा प्रबंध कितता जदो लामा पड़निया शुरू करन लगे ता उस वक्तीक महान उच्छ हस्ती ने मेरे पिताजीनु दर्शन देते मेरे पीता जी कैन लगे संत जी चलो जालपानी चको उस महान पूरिश ने मेरे पीता जी नुके आप कि मेनु दरगावलो उकम होया है कि बच्चे बच्ची ता नांद का अरज होन लगा है जाके अशीरवाद दे आओ पीता जी ने सोचया कि लावा तो बाद ही जालपानी चका देवांगे उस महान पूरिश जदो तक लावा खतम ना होया उत्ते बैठे रहे जदो दो लावा होया ता साड़ा जोड खुल गया आम लोग इसनू चंगा नहीं समझ दे मीरी पीता जी दे दिल वीच भी शंका पया गई कि ये व्या नेपरे नी भी चड़ेगा जनाई दुबारा गांड जोड कारके दो लावा फेर होया लावा तो बाद मीरी पीता जी ओना महान पूर्खा नू लबबन लगे कि होन जाल पानी चकाई है पर ओता लावा तो बाद उत्ती ही ओत्तोई अलोप हो गई पीता जी इस अजीब कटना बारे बड़े हैरांसन पर पीता जी तो बीना उस महान पूर्ष दे किसे होर नू दर्शन नहीं सी हुए व्यावाले दिन ही मेनू पजन्दे रित्था गया जो मेरी जिन्दगी नू नवा जनम दे गया व्या तो तीजे दिन मेरी पीता जी इस कटना बारे मेरी पती जी ते मेनू सारा हाल दस्या मेरी पती जी ने मेरी पीता जी तो पुच्या कि उस महानस थी दा की हो जे आप हैरावा सी ते की हो जे आ शरीर सी पीता जी कहन लगे उच्चा लम्मा सुन्दर शरीर सफैद वस्तर सफैद ही दाड़ा सी ओना दा चेरे दा प्रताप बहुत जादा तेड़ सी मेरी पती कहन लगे की ती सार्गू प्रताप सिंग जी सन किन्दा चंगा हुन्दा मैंनू भी ओ आपनी चलक दिखा आजान दे पर ओता अलोप देवीच तुट्यानू दुबारा गंडण आयसन पजन्ता में लेल्यासी पर दर्शना दी तांग मेरी वद दी ही गई पर अंतरजामी साद्गूर जी ने मेरी ए आसमी व्यातो छी महिने बाद असुदे मेले ती पूरी कार देती जड़ो में साद्गूर जी रे दर्शन किते तां मेरी जनम जनम दी प्यास बुझ गई सानुए बिल्कुल ही पूल गया कि व्यातो बाद साड़ा गांड जोड खुल गया सी दौलत कहे मैं सब्तो वड़ी मैंनू खलकत सजदे कर दी अकल कहे मैं सब्तो वड़ी मैं विच कचेहरी लड़ी होनी कहे मैं सब्तो वड़ी मैं जो चाहां सो कर दी होनी बड़ी परबल है ते हो के ही रैंदी है पामेशी साध्गुर्जी दे चर्णा दे आसरे सूली तो सूल बान जावी पर वापर दी जरूर है ती मनुख नो थोड़ा बहुत बहुता फाल पुगतना जरूर पैंदा है साध्डा जीवन बड़ा सुखावा गुजर रहा सी व्यानों दो सालों चुके सन अचानक मेरे पती जी नौ फर्वरी उन्निसो उनत्तर नू कुछ अपने मावापनी नराजगी कारण बीना दस्या ही करों चले गए असी साब पासे लब-लब के ठाक गे पर ओना ना थाट इकाना ही न मिल्या उस वक्त में एकली ही इस दुनिया वीच पटकर लई रह गई मेरे कूल कोई बच्चा जा बच्ची भी नहीं सी जिस दे आसरे जिंदगी दे दिन पूरे कार दी दुनिया दे सब रिष्टेदारा ने मेरा साथ चाड़ दिता एठ्थु तक मेरे माता पीता जी वी मेरा दूसरा व्या करली तियार हो गे मेरे दुज्या व्या नहीं सी करोना जान दे पर मेरी पीता जी मेरी कोई गाली नहीं सी सुन दे मेरी पीता जी नाम तार यहनु चंगानी सन सबस दे मेरी पती जी बीना दसे करों चले गए हन अते पीता जी होन मेरा दुज्या व्या करना जाओंदे हन मैं दुबारा व्या करोंणा नहीं चान्दी आप जी तो बीना मेरा इस दुनिया वीच कोई नहीं सुख में संगी सब पाए दुख में संग न कोई इस चिठी दा जवाब में अपनी एकस हिल्ली दे पते ते मंगवाया ता जो मेरी पीता जी नराज ना हो जाण गरीब निवास दीन दुनिदे वाली करुणा निधान सचे पाश्य जी ने मेनू चिठी राई हुकम किता की पजनकार के अरदास करया गार मेरी टुट्टे माने नू कुछ तसल्ली हो गई सचे पाश्य जी नू में चिठी आपने दुखा निया लिख दे ते सचे पाश्य मेनू चिठी आ राही तीरज भक्ष दे मेरी पति जी नू करों गया छे महिन ने हो गे सन इनना ने ना मेनू ना किसे हो रिष्टेदार नू कुई राजी खुशी दी चिठी पाई मैं बड़ी परिशान सी कोई समझ नी सी प्यान दी कि की करा सचे पाश्य दी या चिठी आ पाड़के माननू तीरज हो जान दी पर जदो पति दी याद आं दी था माननू हॉल जया पैंदा इक होर चिठी राही में सचे पाश्य जी दे चर्णा वीचर दास किती कि ग्रीबनी वाजी ओ मेरी या दो मंगा हन इक मांगनू मंजूर कार लवो चाहे मेरी पति जी नू कार लाया आओ जा मेरी जिन्दगी दा अंत कार दे हो जी में एस तरह दुनिय वीच जिवना नहीं चाऊंदी तान मेरी साधगुर जी हन जीनाने ग्रीबनी दी अर्ज मंजूर कर दे हो मेरी पति जीनू साकार रूप विच दर्शन दे कारवा बस ल्यांदा मेरी पति जी दास देहान की अमरत वेले दो वजे उठके हार रोज जमना दे कंडे थे में सने केसी इश्नान कार के पजनकर दा होंदा सी एक दिन जदो में स्वेरेश नानकार के पजनकरन लगा, तो उस वक्त दो वजेदा समासी, ता मेनुशी सादगुर जी दे प्रताख दर्शन होए, में चरना ते हाथ जोड के एक लो गया सची बाश्य जी ने हुकम किता, क्योण वापसकार चल ल्याजा, तेरी सिंग नी पिछे तडप दी बई है, मैंनू तेरा बजन मंजूर नहीं वा सादगुर वा, तू होणी नू टाल सकदा है, इतिहास गवाई, चाहे ता रेक वीच मेक मार सकदा है, तू छेवी जामे वीच सुलकडे नू सात पुत्तर भख्षे, पाईसु बेग सिंग दे मत्य तो मुसल्मान हों दी रेक नू बदल दिता, तीमे यी शीर सादगु जग जी सिंग जी ने एक ठीकर चुक्या, ते मेरे मत्य ते रगड के साद रेका मिटा दिती, ते बचन की तां की तेरी किस्मत विच सारी उमर साद रेका सी, मैं मेट चल लिया हाँ, ते हून तो पांच दिन बाद टाई वज दी गड़ी जड़ी की सहारन पूर तो चल दी है, आजा मी, मैं हर्ज किती गरीब निवाज जी, मेरे कुल केवल एक चादर ते दोग चहरे हन, कार किस्त तरा जावा, सच्चे पाश्चा जी ने बचन किता, कि कपड़े भी आजान गे, इस तो बाद सच्चे पाश्चा जी ओथों अलोप हो गे, मेरे पती जी ने एक चि मेलनते आरे आहा, तुसी मेरे कपड़े पेज देो, कपड़े आ बारे कोई वेर्वा नहीं सी, कि केड़े कपड़े चाई देहन, खुले जा नामतारी वस्तर, पती जी रे दिल वीचे मांग सी, कि सच्चे पाश्चा जी नामतारी कपड़े पहुच आण गे, ता ही में कार जावांगा, सच्चे पाश्चा जी मेरी सास देहिर देवीच वसे, ओ कैन लगी कि में अपने पुत्तर नो नामतारी बस्तरा वीच कार ले आणा है, इस कार के उसने मेरी चोटे देवर देहात, नामतारी पहरावा ही कल्या, सच्चे पाश्चा जी दी किरपा नाल, एट आ आईवजे दी गड़ी द्वारा कार पहुंचे, साद्गुरा दी बक्षिश नाल, दो विचडिया रूहां दा मेल हो गया, तुटिया तक दीरा नुगंडया, कार वीच बढ़िया ही खुशिया होईया, और गवांड वदाईया देतिया, गुरबानी वीच ठीक ही लिख्य जैसा साद्गुर सुनी दा, तैसु ही मैं डीट, विचड़या मेले प्रभू, हर दर्गह का बसीट, हरे नामो मंत्र द्रिडाय दा, कट्टे हाउ मैं रोग, नानक साद्गुर तीना मिलाया, जिना तुरे पयासन जोग, सारे ही आकलिये, तान तान शिरी साद्गुरू, ज जीट सिंग जी, ओना दी चर्णा वीच, सड़ी डंडौत बंदना है,